बीदर दक्षन के निर्णा ग्राम के समीव बेनली रोड के तरफ लाल पत्थर की इलीगल माइनिंग का काम जोरो पर है। इस समवन में केपनियूस को सूचना मिलने पर केपनियूस की टीम उसे स्थान पर पहुंची और वहां का जायजा लिया। जैसे केपनियूस की टीम वहां पहुंची इलीगल माइनिंग करने वाले लोग टीम को देखकर भागने लगे। कई एकड़ जमीन पर इलीगल माइनिंग चल रही है जबकि डिप्टी कमिशनर गोविंद रेड़ी के आदेश के बाद बीदर माइनिंग विभाग की टीम कई जगहों पर छापे मार रही है। इसके बावजूद ऐसा लग रहा है कि निर्ना ग्राम के संवीव बेने खली रोड पर इलीगल माइनिंग करने वालों को कानून का डर ही नहीं है और इस इलीगल काम को अपना रोजगार समझकर वो ये काम कर रहे हैं। जिला प्रशासन और माइनिंग विभाग को चाहिए किसकी जाच करे और उन पर सक्त कारवाई करे। और माइनिंग ऑफिसर्स कई जगे चापे मार रहे हैं कि माइनिंग ना हो। इसी एरिये से इसी काम करने की वज़ा से इस इलीगल एक्टिविटीज की वज़ा से आप लोग भी देख रहे हैं कि अर्थकुएक भी कितनी बार आ रहे हैं अर्थकुएक याने जलजले भूक इन चीजों की वज़े से भूकम आते हैं लेकिन लोग समझने को तयार नहीं है देखिए कितनी अंदर तक किस तरह का इलीगल काम किया जा रहा है लोग भी आप देख सकते हैं जैसे ही हमारी गाड़ी यहां पर पहुंची हम यहां पर आए तो हमको देखकर यह लोग भागने इलीगल माइनिंग की जा रही है कई गाड़ियों में आप उधर भी देख सकते हैं क्यामरामेन से कहना चाहूंगा कि उधर बताएं कि यह ट्रैक्टर में आप लोग देखिए कि माल भरकर रखा गया है इस तरह कि माल भरकर रात को यह लोग पूरा यह जो है माल की कटिंग करते हैं पतर की कटिंग करते हैं और सुबह सुबह यह लोग इसकी इलीगल ट्रांस्पोर्टिंग कर रहे हैं अभी सुबह साथ बज़े ने सुबह साथ बज़े का वक्त हुआ है साथ बज़े हम यहां पर जब पहुँचे तो क्या देख रहे हैं कि पूरी जमीन को जो है खड़े में बदल लिया गया है यहाँ पर इस तरह की एक बड़ोती बड़ा बिग स्कैम इसे कहा जाएगा क्योंकि एक बहुत बड़ा फ्राउड है जबके इलीगल एक्टिविटीस है तो इसी तरह की जो है लोग भी हमारे पीछे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लोग जमा भी हो रहे हैं पता नहीं इस लोगों को कोई खौफ नहीं है यह किसी से डरते भी नहीं है देखे आप एक ट्राक्टर को लेकर यह भाग रहे हैं जैसे भी हमारी गाड़ी यहाँ पर पहुंची सो भी भागम भागी करने लगे डिप्टे कमिशनर गोइन रड़ी से औ हमारी अपील है कि इस तरह की जो इलीगल एक्टिवीटिस हो रही है इतने चापी मारे होने के भावजूद भी लोग यहाँ पर डरने के लिए तयार नहीं है इस काम को जो अंजाम दे रहे हैं तो यह कहना चाहेंगे डिप्टी कमिशनर को जिला प्रसाशन को और इस सरको माइनिंग मीनिस्टर से भी यह अनुरोध है कि जल से जल इन इलीगल एक्टिवीटिस पर एक्शन ले और इन लोगों का जल से जल सफाया करें क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर मशीन भी चालू करके वो लोग काम कर रहे हैं लेकि यह मशीन भी चालू हो पर इसनी गाले निकाल कर भाग रहे हैं लेकिन इनको इस चीज की परमिशन किसने दी, किसके दम पर कौन सी ताखत है इनके पिछे, किसका पावर है, किसने इनको इजाज़त दी है कि इस तरह के काम किये जाएं हालंकि माइनिंग ऑफिसर कई जगा चापे मारी कर रहे हैं लेकिन फिर भी ये लोग जो है इन चीजों को करने से रोग नहीं पा रहे हैं तो जिला प्रसाशन को चाहिए माइनिंग विभाग को चाहिए कि इन पर कड़ी से कड़ी कारवई की जाए और इनकी जांच की जाए तो इसी तरह की खबरें देखने के लिए बने रह良े हमारे चैनल के साथ देखते रहे हमारे चैनल के पिनवस्ट उन्टीफॉर इन्टू सैवन मैं असलम खाण क्यामरमन पपूराज के साथ दनियवाद यहां पर हमारे साथ महजुद है इस वक्त यहां पर जो माइनिंग चल रही थी हम जब से आपको बता रहे थे उस लाइन के जो है यहां पर ओनर है सलीम जिन का नाम है यहीं लाइन के ओनर है यह माइनिंग इनहीं की है यहीं कर रहे हैं आइए इंसे बात करते हैं लेकिन हम जब यहां पर पहुंचे तो मशीन चल रहे थी लाल पत्तर काटने की मशीन चल रहे थी ट्राक्टर यहां पर थे लारियां थे जिन लोगों को पहले वाले उनर्स देके गए मेरे इसे में तो सिर्फ गड़ेश है अब वह लोगां ये इनके लास्ट कामा है इनका खतम होते हैं फिर मैं इनको भी ब्लॉक कर देता हूं पूरा इनको पूरा लेवल कराने के बाद में जो है इसमें मेरा मेरा प्लांटेशन क करने का एराद करने का में एमकों करें तो ये कृता है माईनिंग आप बोल रहे के शब्लास्ट करें प्लांटेशन कर लह on का के बाद में हमारे इनके नहीं को कि निकलने तो नाम में वह थो बतारिया है मॉंहमाद बतीखता है तो यह वह लैंड के ओनर वही थे अतियसाब उन्हों ने आपको बेचा नाम है और उनका जो नाम है पुराने छे लोगा है वह पहले हम जब लिए उस वक्त में तो छे लोगां दूसरे थे हैं वह थे वह तो दूसरे लोगां लेकिन आप इस पर पर तो प्रेजेंट आप यह सब्सक्राइब अगर जैसे हम बता रहे थे कि यह जमीन इनके इनका कहना है कि कोई और जो है इस पर माइनिंग कर रहा है लेकिन इसमें कितनी सच्चा ही है क्या ये क्या कहना चाह रहे हैं क्या सच कह रहे हैं क्या खलत है ये तो जिला प्रैसाशन को मालूम करना चाहिए और इसकी जाच करना चाहिए धन्यावाद